मध्य प्रदेश में सोयाबीन के दामों में धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है। प्रदेश में इस बार राज्य सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी कर रही है। सरकार ने सोयाबीन का समर्थन चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल तय कर रखा है, जबकि बाजार में भी यही दाम मिलने लगे हैं। इंदौर में तीन दिन पहले सोयाबीन के दाम बढ़कर चार हजार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गए थे। अब उज्जैन में इसके दामों में जोरदार वृद्धि हो। यहाँ की आगर रोड कृषि उपज मंडी में सोयाबीन की कीमत करीब सात दशमलव पाँच शून्य हजार रुपये प्रति क्विंटल तक जा पहुंच। मध्य प्रदेश में सोमवार को मंडियों में दिवाली के बाद के मुहूर्त के सौदे हो। तौल कांटों की पूजा के बाद बैंड बाजों की धुन और आतिशबाजी के बीच व्यापारियों ने किसानों से उपज खरीदी जिनके खासे दाम दिए गए। उज्जैन में मुहूर्त पर सोयाबीन सात हजार चार सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल के भाव में बिक। यहाँ डॉलर चना की बीस हजार इक्यावन रुपये क्विंटल की दर पर बिक्री हो। उज्जैन में मुहूर्त के सौदों पर व्यापारियों ने किसानों को खुश कर दिए। यहाँ डॉलर चना बीस हजार इक्यावन रुपये और सोयाबीन सात हजार चार सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल के जोरदार दामों के साथ ही अन्य फसलों की भी अच्छी कीमत मिल। पिछले साल की तुलना में उज्जैन मंडी में मुहूर्त के सौदों में केवल सोयाबीन की कीमत ही कम मिल। पिछले साल सोयाबीन मुहूर्त पर आठ हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये क्विंटल में बिका था। देवास में दीपावली के अवकाश के बाद कृषि उपज मंडी में मुहूर्त के सौदे हो। यहाँ सोयाबीन छह हजार तीन सौ सतहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के भाव में बिका, जबकि गेहूं चार हजार चार सौ चवालीस प्रति क्विंटल और डॉलर चना पंद्रह हजार पाँच सौ एक प्रति क्विंटल के भाव में नीलाम हो। नीलामी के पहले माता की पूजा अर्चना की गई। इंदौर में मुहूर्त के सौदे के समय सोयाबीन किसानों को ज्यादा लाभ नहीं हो। यहाँ सोयाबीन की खरीदी चार हजार पाँच सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के भाव से ही हो। वैसे इंदौर बाजार में एक नवंबर को सोयाबीन के भाव में भी चार सौ रुपये प्रति क्विंटल का इजाफा हुआ था। इसके दाम बढ़कर चार हजार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गए थे। बता दें कि 2024 से 25 के लिए मध्य प्रदेश में सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित है। मध्य प्रदेश सरकार ने केंद्र से अनुमति लेकर इस दर पर सोयाबीन की खरीदी भी शुरू की है। Bureau report, market times TV.